सुप्रभात प्यारे बच्चों, ये आपकी व्याकरण चेतना बुक का पाठ चौदह है, दिन और महीने। ठीक है, दिन और महीने आज हम ये पाठ रीड करते हैं। डेज एंड मंथ, दिनों के नाम। दिन और रात मिलाकर एक दिन बनता है, चौबीस घंटे का एक दिन होता है। सात दिनों को मिलाकर एक सप्ताह बनता है। सप्ताह के हर एक दिन का अपना अपना नाम है। दिन को वार भी कहते हैं, इसलिए दिनों के नाम के अंत में वार लगाया जाता है। आओ अब दिनों के नाम जानें। ठीक है, सब बच्चे ध्यान से दिनों के नाम पढ़ेंगे। रविवार या रविवार को इतवार भी बोलते हैं, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वीरवार या फिर बोल सकते हैं गुरुवार या फिर बृहस्पतिवार, उसके बाद शुक्रवार, उसके बाद शनिवार। ठीक है, तो ये सप्ताह के सात दिनों के नाम हैं। उसके बाद महीनों के नाम। ठीक है, एक साल में बारह महीने होते हैं, प्रत्येक महीने का अपना एक नाम होता है। एक महीने में तीस या इकतीस दिन होते हैं, लेकिन फरवरी महीने में अट्ठाईस दिन होते हैं। चार साल बाद फरवरी में एक दिन बढ़ जाता है। बच्चों आओ जाने महीनों के नाम। सब बच्चे ध्यान से महीनों के नाम बोलेंगे। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। ये आपके बारह महीनों के नाम हैं। अच्छा, तो सब बच्चे अपनी कॉपी में सप्ताह के दिनों के नाम और महीनों के नाम ज़रूर से लिख के याद भी करेंगे। Thank you and have a nice day.